हेलो फ्रेंड्स, psychology ki pathshala में मैं हूं आपका दोस्त Dr Vivek Maheshwari. कल अपनी पाठशाला में हमने मीनिंग ऑफ मोटिवेशन, मतलब कि अभिप्रेरणा का क्या अर्थ है, इसके ऊपर डिस्कशन किया था। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ मोटिवेशन, या आप इसको इस तरह से कह सकते हैं कि आप कहें बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ मोटिवेशन, और या इसको कहें कि motivational cycle, अभिप्रेरणात्मक चक्र। इन दोनों से ही आप समझ सकते हैं, या आप इसको कहें कि बेसिक motivational concepts कौन-कौन से हैं, तो भी यही हैं जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। और आप motivational cycle की बात करें तो भी यही है। साइकिल का मतलब क्या है कि चक्र घूमता रहता है, वो एक चक्र ऐसा है जो टूटता नहीं है। वो अभी समझ में आएगा कि मैं क्यों इसलिए कह रहा हूं कि वो motivational cycle है, क्योंकि ये जो साइकिल है वो टूट नहीं रहा है, वो चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। आज भी चलेगा, कल भी चलेगा, परसों भी चलेगा, ये चलता जाएगा। इसलिए इसको motivational cycle भी कहते हैं। और इस motivational cycle में जो कॉन्सेप्ट्स आएंगे उनको हम बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ मोटिवेशन भी कह सकते हैं। अब कैसे motivational cycle बनता है? देखिए, सबसे पहले कल भी मैंने कहा था कि किसी भी मोटिवेशन की जो शुरुआत होती है वो होती है नीड से, और जिसको हम कहते हैं आवश्यकता। आवश्यकता क्या होती है? आवश्यकता व्यक्ति में किसी भी चीज की कमी या कोई अति हो जाती है, मतलब कि डेफिशिएंसी हो गई या एक्सेस हो गया, वो स्टेट होती है आवश्यकता। अब आप कहें कि कमी और अधिकता से मतलब क्या है? अब आप देखें कि आपके अंदर पानी की कमी हो गई, पानी की आवश्यकता हुई। आपके अंदर भोजन की कमी हो गई, भोजन की आवश्यकता हुई। आपको ऐसा लग रहा है कि मुझे में पावर की कमी है, पावर मतलब साइकोलॉजिकल पावर, जो हम कहते हैं मुझे सत्ता मिल जाए। अगर आपको लग रहा है कि ऐसी कुछ कमी है तो आपको क्या है, आवश्यकता उत्पन्न होती है कि मुझे पावर चाहिए। अब यहां पर कमी की बात हुई, मतलब कि डिफिशियंसी की स्टेट। दूसरी तरफ एक्सेस, एक्सेस की स्टेट का मतलब क्या है कि अब आपके अंदर बहुत सारा यूरिन जमा हो गया है तो वो क्या एक्सेस है, आप क्या कहेंगे उसको निकालने की जरूरत है, वो भी आपकी अपनी एक आवश्यकता है। तो कोई भी मोटिवेशन जो साइकिल है वो आवश्यकता से शुरू होगा। और आवश्यकताएं दो तरीके की होती हैं, एक फिजियोलॉजिकल नीड होती है और एक साइकोलॉजिकल नीड होती है। फिजियोलॉजिकल नीड की अगर बात करें तो हंगर, थर्स्ट, स्लीप, सेक्स और एलिमिनेशन, आपको भूख लगती है, आपको प्यास लगती है, आपको नींद आती है, आपको सेक्स की इच्छा होती है, और एलिमिनेशन मतलब कि आप यूरिन जाते हैं, आप पैखाना जाते हैं, ये एलिमिनेशन की बात है। ये जो चार आवश्यकताएं हैं, मतलब कि नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन और नंबर, नंबर पांच, मैं चौथे की बात नहीं कर रहा हूं, यह है नंबर फोर, सेक्स की आवश्यकता है नंबर फोर। अब ये वन, टू, थ्री और फाइव मतलब कि हंगर, थर्स्ट, स्लीप और एलिमिनेशन, ये ऐसी आवश्यकताएं हैं कि यदि ये पूरी ना हो तो आदमी की डेथ हो जाएगी। पहली बात समझ लीजिए कि अगर भूख ना लगे, खाना ना खाया जाए, प्यास लगे, पानी ना पिया जाए, नींद आ रही है, एक दो चार दिन आप ना सोएं, और एलिमिनेशन मतलब कि आपको फ्रेश होने जाना है, आप फ्रेश होने ना जाएं, नहीं मैं तो नहीं जाऊंगा, तो एक समय के बाद आप लोग, आप लोग मर जाएंगे। लेकिन सेक्स भी आपकी फिजियोलॉजिकल नीड है। अब यहां पर क्या इस सेक्स की जो नीड है उसको कंट्रोल किया जा सकता है, यदि वो पूरी ना हो तो आदमी मरेगा नहीं। हाँ, कुछ दिक्कतें हो सकती हैं, ये अलग बात है, लेकिन आदमी मरेगा नहीं। और इन फिजियोलॉजिकल जो नीड है, जो कि पांच हैं, मुख्य पांच हैं, और इन सभी नीड को मतलब कि वन टू फाइव, इसमें सेक्स भी आ गई, इन, इन नीड को हम क्या कहते हैं, इन नीड को कहते हैं हम साइक्लिक नीड। इन नीड को फिजियोलॉजिकल नीड भी कहते हैं और इनको साइक्लिक नीड भी कहते हैं। और साइक्लिक नीड का मतलब क्या है कि चक्रीय आवश्यकता है ये। और चक्रीय आवश्यकता क्यों है कि इनका चक्र खत्म नहीं हो रहा है कि अभी भूख लगी, शाम को फिर लगेगी, कल सुबह फिर लगेगी, परसों फिर लगेगी, ऐसा करके भूख लग रही है, प्यास टूट नहीं रही है चक्र। या हम सेक्स की आवश्यकता की, ठीक है आप सेक्स की आवश्यकता को अभी पूरे कर लें, लेकिन फिर दो दिन बाद फिर सेक्स की आवश्यकता आएगी, तब इसलिए इनको कहते हैं साइक्लिक नीड या चक्रीय आवश्यकता, और इनको फिजियोलॉजिकल नीड भी कहते हैं। दूसरी तरह की नीड कौन सी है जिसको हम कहते हैं साइकोलॉजिकल नीड। साइकोलॉजिकल नीड भी कमी से या अधिकता से आती है। साइकोलॉजिकल नीड में अब आप कहें कि आपको प्यार की कुछ कमी लग रही है कि मुझे प्यार नहीं मिल रहा है, तो आपको क्या आवश्यकता होगी, मुझे लोग प्यार करें। मैं साइकोलॉजिकल नीड की अगर बात करूं, साइकोलॉजिकल नीड, अगर इसकी बात की जाए तो क्या लव नीड नहीं हो सकती है, प्यार की आवश्यकता नहीं हो सकती है? मैं एक बात करूं कि क्या पावर की आवश्यकता नहीं हो सकती है? मैं एक बात कहूं कि एफिलिएशन, संबंध की आवश्यकता नहीं हो सकती है? हो सकती है। इस तरह से बहुत सारी आवश्यकता होती है जो साइकोलॉजिकल होती है, जैसे कि अचीवमेंट की आवश्यकता होती है। आप किसी चीज को उपलब्ध, आपको अचीव करना है, आपको उपलब्धि चाहिए, आपको संबंध बनाने की इच्छा है, आपको सत्ता की इच्छा है, आपको प्यार की इच्छा है, ये सभी इच्छाएं भी डिफिशियंसी से हो रही हैं। तो दो तरह की नीड हो गई। और motivational cycle भी दो तरह से हो सकता है, या साइकोलॉजिकल motivational cycle हो सकता है या फिजियोलॉजिकल motivational cycle हो सकता है। क्यों? क्योंकि आवश्यकता दोनों तरह की है।
तो आवश्यकता का कॉन्सेप्ट यहां पर पूरा हो गया। अब आवश्यकता से, नीड से साइकिल शुरू हुआ। अब नीड से साइकिल शुरू हुआ तो अब दूसरी तरफ साइकिल कहां पे जाएगा? ये अब दूसरा साइकिल गया जिसको हम कहते हैं ड्राइव, और जिसको हिंदी में कहते हैं प्रणोद। अब ड्राइव क्या है? अब ड्राइव का मतलब है ए स्टेट ऑफ एक्टिवनेस, कि यहां पर आवश्यकता जब उत्पन्न हुई है तब व्यक्ति में क्या है, एक्टिवनेस आ रही है, व्यक्ति में टेंशन आ रहा है। टेंशन मतलब स्ट्रेस नहीं है यहां पर, टेंशन मतलब व्यक्ति में एक्टिवनेस बढ़ रही है। किस लिए? उस आवश्यकता को पूरा करने के लिए एक्टिवनेस बढ़ रही है। आपको भूख लगी, आवश्यकता होगी, अब भूख लगी तो आप में एक्टिवनेस शुरू होगी। अब एक्टिवनेस की नहीं, घर में क्या पड़ा हुआ है, घर में नहीं है तो कहां से क्या मिल सकता है, अच्छा किस होटल से खाना मंगवा लूं, अच्छा क्या मंगवा लूं, किस रेट का चल रहा है, आप सारी के सारी चीजें पूछते हैं, सारी के सारी चीजें देखते हैं, समझते हैं। वो क्या है? वो ड्राइव की स्टेट है, मतलब कि वो स्टेट ऑफ एक्टिवनेस है। अब स्टेट ऑफ एक्टिवनेस में केवल और केवल एक्टिवनेस है, मतलब कि ड्राइव की स्टेट में एक्टिवनेस है। अब इसके बाद क्या हुआ, एक्टिवनेस किसके लिए? एक्टिवनेस होती है इंसेंटिव के लिए, या हम कहें कि एक्टिवनेस होती है किसके लिए? goal के लिए। आप इंसेंटिव को कह लें प्रोत्साहन के लिए और goal को कह लें आप लक्ष्य के लिए, क्योंकि आप में भूख लगी, भूख से संबंधित आप में प्रणोद हुआ, मतलब कि एक्टिवनेस आई, और वो प्रणोद किस लिए है कि साहब मुझे goal मतलब खाना चाहिए, मुझे इंसेंटिव मतलब खाना चाहिए, किसी भी तरह से खाना चाहिए। अब इंसेंटिव का मतलब क्या है कि वातावरण में कोई भी वस्तु जो व्यक्ति को अपनी ओर, अपनी ओर आकर्षित करे, और किस लिए आकर्षित करे कि साहब उस वस्तु को पाने से उसकी आवश्यकता पूरी हो जाएगी। लेकिन यहां एक बात और जरूरी है कि वातावरण में तो बहुत सारी वस्तुएं हैं, लेकिन जो वस्तु है जो आकर्षित कर रही है वो प्रोत्साहन वही होगा, इंसेंटिव वही होगा उस व्यक्ति के लिए, या goal वही होगा जो कि उसकी आवश्यकता से संबंधित होगा। इसको थोड़ा सा और समझ लेते हैं कि मुझे लगी है भूख और वहां पर पानी भी रखा है, तो पानी मेरे लिए इंसेंटिव नहीं है, मेरे लिए खाना इंसेंटिव है। अगर मुझे चाहिए कोई, मुझे बाथरूम आई है और आप कहें कि साहब खाना खा लो, साहब पानी पी लो, नहीं मुझे बाथरूम आई है तो मुझे बाथरूम की तरफ जाना पड़ेगा। मतलब मेरे इंसेंटिव या मेरा goal क्या है कि मुझे बाथरूम की तरफ जाना है, मुझे खाने की जरूरत नहीं है। तो क्या हो रहा है, अब आपको पानी की प्यास लगी और आप कहें कि ये रोटी खा लो, तो रोटी भी अवेलेबल है, लेकिन आपके लिए जो goal है, आपके लिए जो इंसेंटिव है, वो आपके लिए पानी होगा, क्योंकि आपकी जो आवश्यकता है वो पानी की है, प्यास की है। ये हो गया goal. अब goal के बाद आगे बढ़ें कि चलिए goal भी मिल गया, अब goal के बाद आपको क्या मिलता है, एक रिवॉर्ड मिलता है।
एक रिवॉर्ड मिलता है। और आप रिवॉर्ड को ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है। रिवॉर्ड का मतलब क्या होता है कि आपको जो भी goal आपको मिला, अब goal मिलने से आपको क्या होगा? आवश्यकता की पूर्ति होगी। आपको इंसेंटिव मिलने से क्या होगा? आवश्यकता की पूर्ति होगी। तो यहां पर जो रिवॉर्ड है, क्या वो सेटिस्फैक्शन हो सकता है, जिसको हम कहते हैं संतुष्टि। चक्र कहां से शुरू हुआ था? आपकी आवश्यकता से शुरू हुआ, आपके ड्राइव पे गया, मतलब कि स्टेट ऑफ एक्टिवनेस पे गया। स्टेट ऑफ एक्टिवनेस ने आपको धक्का दिया इंसेंटिव पाने के लिए, goal पाने के लिए। आपको इंसेंटिव मिल गया, goal मिल गया, वो आपके लिए रिवॉर्ड हुआ। और रिवॉर्ड का मतलब है कि आवश्यकता की संतुष्टि। और जब आवश्यकता की संतुष्टि हो गई, मतलब कि नीड यहां थी, आपको रिवॉर्ड मिल गया, अब दोनों शांत हो जाएंगे। आपको भूख लगी, खाना मिल गया, तो पूरे हमेशा ही तो भूखे थोड़ी ना रहते हैं। आपको भूख लगती है, चार रोटी खा लेते हैं, भूख शांत हो जाती है, फिर पानी की आवश्यकता शुरू होती है, फिर नींद की आवश्यकता शुरू होती है, एलिमिनेशन की आवश्यकता शुरू होती है, फिर सेक्स की आवश्यकता शुरू होती है। तो होता क्या है कि नीड तो हुई, लेकिन नीड के लिए एक्टिवनेस भी आई। हम वो काम करते हैं कि नहीं, मुझे किसी भी तरह से आवश्यकता को पूरा करना है, इंसेंटिव मिल गया, वो, वो अपनी आवश्यकता को पूरा करने के लिए जो भी आपको इंसेंटिव मिले, इंसेंटिव मिलेगा, इंसेंटिव से रिवॉर्ड, आहा मजा आ गया, खाना मजा आ गया, संतुष्टि। अब उसके बाद क्या होगा? अब फिर एक यहां पर आ रहे थे, ठीक है, रिवॉर्ड तो मिल गया, सेटिस्फेक्शन मिल गया, लेकिन सेटिस्फेक्शन, मैंने कहा था motivational cycle, सेटिस्फेक्शन मिल गया, आवश्यकता की पूर्ति हो गई, लेकिन फिर आवश्यकता की पूर्ति होगी थोड़े समय के, फिर आवश्यकता उत्पन्न होगी थोड़े समय के बाद। आपको प्यास लगी, आपको पानी के लिए आप भागे, आपको पानी मिल गया, पानी मिलने से आपकी पानी की आवश्यकता पूरी हो गई, लेकिन आपको फिर से प्यास लगेगी, मतलब वापस वहीं चले जाइए नीड के ऊपर। आपको सेक्स की आवश्यकता हुई, आपकी सेक्स की इच्छा को आप पूरी करने के लिए एक्टिव हुए, आपको सेक्स की आवश्यकता की पूरी करने के लिए आपको एक goal मिला, उससे आपको रिवॉर्ड मिला, मतलब कि सेक्स की आवश्यकता पूरी हो गई। अब फिर दो दिन बाद, तीन दिन बाद फिर आवश्यकता आ जाएगी। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि सेक्स की आवश्यकता ऐसी है जो अगर पूर्ति ना हो तो आदमी मरता नहीं है, लेकिन भूख, प्यास, या आप कहें नींद, या आप कहें एलिमिनेशन, पैखाना करना, आप अगर इनको छोड़ देंगे, यदि इस साइकिल में अगर वो टूट जाएंगी, वो आवश्यकताएं पूरी नहीं होंगी, तो फिर आपकी डेथ हो सकती है। यही है motivational cycle कि नंबर वन पे नीड हुआ, नंबर टू पे ड्राइव हुआ, नंबर थ्री पे इंसेंटिव हुआ, नंबर फोर पे रिवॉर्ड हुआ, और वापस आवश्यकता शुरू हो गई। आपसे कोई पूछे कि बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्या हैं मोटिवेशन के, तो आपको कहना पड़ेगा नीड, आपको कहना पड़ेगा ड्राइव, आपको कहना पड़ेगा इंसेंटिव और goal, और आपको कहना पड़ेगा रिवॉर्ड। ये चार motivational concepts भी हैं या चारों ही मोटिवेशन साइकिल के कंपोनेंट भी हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा। और ये हमारा टॉपिक मैं फिर लिख देता हूं, इसको हम कह रहे थे motivational cycle, अभिप्रेरणात्मक चक्र, अभिप्रेरणात्मक चक्र। तो ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। कल फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। आप इस टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से एक बार समझ लें। एक बार अगर समझ गए केवल इन चार चीजों को तो आपको ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, आप कभी भी इसको नहीं भूलेंगे। तो फिर आपसे विदा लेता हूं, कल एक नए टॉपिक के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।